Hello guys, welcome back to my channel. और आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ पिज़्ज़ा सॉस। तो देखिए इसका कलर, टेक्सचर कितना अच्छा लग रहा है। आजकल मार्केट में बहुत ही अच्छे टमाटर मिल रहे हैं, तो क्यों ना हम घर पर बनाएं। इसका टेक्सचर, फ्लेवर सब बहुत टेस्टी है, बहुत बिल्कुल मार्केट जैसा है। तो चलिए फटाफट से प्रोसेस शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये टमाटर धो लिए हैं। तो हमें रेड कलर के टमाटर लेने हैं। तो मैंने यहाँ पे देसी टमाटर लिया है, आप इसकी जगह कोई सा भी ले सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। तो टमाटर को मैंने यहाँ पे दो पार्ट में काट लिया है, आप चाहें तो चार पार्ट में भी काट के रख सकते हैं। तो अब हम इनकी आइज़ निकाल देंगे, सारे टमाटर की आइज़ निकाल देंगे हम इस तरह से काट लेंगे इनको और इनको फेंक देंगे। तो इस तरह से हम अपने सारे टमाटर की आइज़ काट लेंगे। अब इनको टमाटर की आइज़ क्यों कहते हैं, इसके पीछे हिस्ट्री तो मुझे नहीं पता। तो अब हम कढ़ाई में तीन चार चम्मच ऑयल लेंगे और उसमें पंद्रह बीस लहसुन की कलियां डालेंगे और दो कटे हुए प्याज। तो इनको हम सौते करेंगे। तो प्याज और लहसुन को हमें फ्राई नहीं करना है, तीन चार मिनट के लिए बस सौते करना है, ताकि प्याज में और लहसुन में जो कच्चापन है वो पूरी तरह से निकल जाए। बीच बीच में हम चलाते रहेंगे, नहीं तो ये एक साइड से जल जाएंगे और दूसरी साइड कच्चा रह जाएगा। तो प्याज लगभग सौते हो चुका है। अब हम इसमें टमाटर ऐड कर देंगे और टमाटर को एक बार मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसमें एक चम्मच नमक ऐड कर रही हूँ। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर सकते हैं। नमक ऐड करने के बाद एक बार हम इन्हें फिर से मिक्स करेंगे। और जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तो हम इसको ढक्कन से बंद कर देंगे। दो मिनट के लिए हमने इस पर कढ़ाई पर ढक्कन लगा दिया है। तो दो मिनट हो चुके हैं, हम ढक्कन हटा लेंगे और इनको एक बार पलट देंगे। दो मिनट के लिए हम फिर से ढक्कन लगा देंगे। तो दो मिनट बाद हम चेक करेंगे तो टमाटर काफ़ी सॉफ्ट हो गए हैं।
तो टमाटर हमारे इतने सॉफ्ट हो जाने चाहिए कि जो टमाटर के ऊपर स्किन है वो अपने आप निकलने लगे। तो एक बार चेक कर लेते हैं इनकी स्किन उतर रही है कि नहीं। तो टमाटर की स्किन उतरने लगी है। तो हम सारे टमाटर में से इनकी स्किन को उतार लेंगे। अगर आप इस तरह से नहीं उतारना चाहें तो एक बार टमाटर को ठंडा करके इनकी स्किन आराम से उतार सकते हैं। अब हम टमाटर को दबा दबा करके अच्छे से मैश कर लेंगे। अब इसमें मिर्च ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच मिर्च ऐड किया है। आप चाहें तो ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। ये पिज़्ज़ा सीजनिंग है। तो अब हम यहाँ पे दो चम्मच पिज़्ज़ा सीजनिंग डालेंगे। और ये ओरिगेनो। तो अब हम इसमें दो चम्मच ओरिगेनो भी ऐड कर देंगे। तो इन सब का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा आता है। तो इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें टमाटो केचप डालेंगे। तो चार चम्मच टमाटो केचप लिया है मैंने, इसमें मिक्स कर देंगे। तो टमाटो केचप का भी इसमें कलर और फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, तो इसलिए हम इसमें ये भी ऐड करेंगे और इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये पहले से काफ़ी सूख गया है, काफ़ी घट चुका है, लेकिन बीच-बीच में हम चलाते रहेंगे। अब हम इसमें दो चम्मच बटर ऐड कर देंगे। तो हम इसे एक बार मिक्स कर लेंगे ताकि बटर इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। तो बटर मेल्ट होके इसमें मिक्स हो गया है। इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आने लगी है क्योंकि इसमें काफ़ी सारे इंग्रेडिएंट्स हैं, तो सबकी इसमें फ्लेवर बहुत अच्छा आ रहा है। कलर भी इसका बहुत अच्छा आ चुका है, एकदम रेड कलर आया है। सारा प्रोसेस हम फुल फ्लेम पे ही करेंगे।
तो अब धीरे धीरे इसका पानी थोड़ा सूखने लगा है। तो इस तरह से जब आप घर पे बनाते हैं कोई भी चीज़ तो वो बहुत ही टेस्टी भी बनती है और बहुत खुशी भी होती है अपने घर पे बनाने की, क्योंकि वो पूरी तरह हाइजीन होती है। तो टमाटर जो है काफ़ी बुलबुले निकलने लग गए हैं इसमें, पानी जो भी है वो सारा सूखने लग गया है। तो मैंने गैस बंद कर ली है। तो ये ठंडा कर देंगे तो लगभग ये ठंडा हो चुका है। अब हम इसे एक मिक्सर ग्राइंडर में अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे, स्मूथ सा इसका पेस्ट बना लेंगे। तो इसका कलर टेक्सचर बहुत अच्छा आया है। पीसने के बाद कलर लाइट हो जाता है। तो अब हम इसमें चिली फ्लेक्स डालेंगे। हाँ, मैं आपको एक बात बताना भूल गई, इसे ग्राइंड करने के बाद मैंने इसे एक बार कढ़ाई में और सुखा लिया ताकि इसका सारा मॉइस्चर निकल जाए। तो हम थोड़ा सा इसमें pizza seasoning, oregano, chilli flakes तीनों डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो पिज़्ज़ा सॉस हमारा बिल्कुल रेडी है। अब हम इसे एक कंटेनर में भर के फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं और जब आपको कुछ बनाना हो उस पर स्प्रेड कर सकते हैं। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेयर, कमेंट करिएगा और अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर करिएगा। आज के लिए बस इतना। फिर मैं जल्द ही मिलती हूँ नई वीडियो के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Okay, bye.